सारवजनिक स्थान पर नंगी तलवार लहराने वाला शातिर बदमास गिरफतार अभ्युक्त के कबजे से तलवार जप्त आम जन में भैकावयम करने के उद्देश से लहरा रहा था तलवार सागवडा डुंगरपूर जिले के सागवडा थाना अंतरगत थाना अधिकारी हरेंदर सिंग सोडा ने बताया कि कुंदन कमारिया पुलिस अधिक्षक जिला डुंगरपूर द्वारा अवेद हतियार रखने वालों के खिलाप चलाए जा रहे अभ्यान के तहत निरंजन चारण तिरिक् व्रत सागवडा के निकट सुपर विजन में थाना अधिकारी, हरेंदर सिंग सोडा के नेत्रत्व में समेश्वर उपनिरिक्षक, सुरेश कुमार हेड कॉंस्टेबल, दर्मेंदर सिंग हेड कॉंस्टेबल, पुपेंदर सिंग कॉंस्टेबल, दिपक कॉंस्टेबल, बिमरा करा कर आम जन में भाय पैदा करने वाले अभ्यूक्त अनिल पिता देविलाल डिंडोर उम्रे किस्व और निवासी वगेरी पाडला पुलिस्थाना सागवडा जिला डुंगरपुर राजस्थान को गिरफतार कर उसके कबजे से तलवार बरामत की गई है अभ्यूक्त अनिल क को बाद अनुसंदा न्याले में पेश कर दिया गया है जहां से न्याईक हिरासत ने बेजने के आदेश होने पर उपकार अग्रस सागवडा में जमा करवाया गया है सागवडा लाइव न्यूज जिहां लेटेश्ट खबर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए धन्यवाद